दोस्तों समर का सीजन आ गया है और हो सकता है आप इनवर्टर विद बैटरी पर्चेस करने का सोच रहे हैं और ऐसे में आपको एक ट्रॉली भी खरीदना पड़ता है तो रिटेलर से जब आप इनवर्टर खरीदते हैं तो उसके बाद जब आप ट्रॉली का डिमान करते हैं आपको बहुत ही लिमिटेड चोइस रहते हैं और साथ में वह आपसे एक प्रीमियम प्राइस से भी ज्यादा आपको चार्ज कर लेता है ऐसे में दोस्तों अगर आपको एक ऐसा ब्रांड मिले जो कि आपको फुली मेटल बॉडी ट्रॉली प्रवाइट करें वह भी विदि इसके अन्बॉक्सिंग करेंगे इसका इंस्टॉलेशन करेंगे और इसका कम्प्लीट प्रड़क्ट ओवर्व्यू लेंगे माइव अविना स्वागते मरेश चनल दोस्तों बिल्ड इसके लिए एक रिनाउंड कंपनी है और यह बहुत ही क्वालिटी प्रड़क्ट बनाती है आपका इंवर्टर ट्रॉली के अलावा यह रेफ्रीजरेटर वसिंग मेसीन के लिए भी ट्रॉली बनाती है उसके लावा भी इसका प्रड़क्ट रेंज बहुत ही भास्त है आप चाहे तो इसके वेबसाइट में भी जाके भी चेक कर सकते हैं इसे मैंने फ्लिपकार्ट का डीटेल एंड मार्केटेड बाई लिखा हुआ है जो कि एक इंडियन प्रोड़क्ट है तो अब चलिए इसे फटापट हम लोग बाहर निकालते हैं इसका बॉक्स का सील को मैंने अल्रेडी खोल लिया था बॉक्स की क्वालिटी दोस्तों बहुत ही अच्छी है और यहां पर यह इसका पूरा प्रोड़क्ट है तो मैं इसे एक एक करके बाहर निकालता हूँ तो यहां पर दोस्तों यह देखे यह है इसका फस्ट पार्ट जो की ब्लैक इन कलर है यह इसके साइड में रहने वाला है यह इसका दूसरा पार्ट है और जैसा कि इमेज में दिखाया यह इसके बॉटम का पार्ट है बॉक्स के अंदर दोस्तों कोई इंस्ट्रक्शन मैनूल नहीं दिया गया है लेकिन इसे इंस्टॉल करना बहुत ही इसी है और हम यूट्यूबर्स का ही काम है कि हम आप लोगों को यह बताय कि कैसे करना है तो चलिए यह हो गया इसका कम्प पर देख सकते हैं दो दो चार्च छे और यह दो आठ स्कूरू है विल यह आप आप देख सकते हैं यह फुली प्लास्टिक वील है और यहां पर ग्लोब की ब्रांडिंग की गई है और यहां पर आप अंदर इसका देख सकते हैं यह एक स्कूरू के तुरू कनेक्टेड है यह दोनों वील अलग-अलग freely rotate कर रहे हैं, तो यह होगा इसके wheel की बात, और मैं इसकी quality की बात करूँ, तो यह एक metal seat है, यहां पर आप चाहे, तो इसकी thickness को भी देख सकते है, यह बहुत थिक है, और यह easily fold, इसे मैं करने की कुछिस कर रहा हूँ, यह खुल नहीं रहा है, और यह जो part है, यह पूरा metal है, यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर इसे connect होना है, यहां पर screw को connect करने के लिए hold दिया गया है, और इसकी जो gaze है, यहां पर आप देख सकते हैं, अगर मैं आपको दिखा हूँ, तो इसका जो gaze है, वो भी बहुत ही thick है, और यह मोटा है, कोई पतला metal use इसमें नहीं किया गया है, इसमें आप देख सकते, यह side का frame है, यहां पर देख सकते हैं, यहां पर इसे की hole किया गया, connection के लिए, यहां भी आप इसे देख सकते हैं, इसके thickness को कितना है, और यह इसका bottom में, यहां पर जहां पर इसका wheel लगने वाला है, तो दोस्तों आए सबसे पहले इसका foot-a-put measurement कर लेते हैं, तो सबसे पहले इसके seat को हम लोग कर लेते हैं, यहां आप देख सकते हैं, यह 21.5 inch है, length में, और इसका breadth भी हम लोग देख लेते हैं, यहां पर देखते हैं, तो यह exact, exact 12 inch इसका breadth आ रहा है, और अब हम लोग इसकी height को measure कर लेते ह है तो बिना वील का अभी फिलाल हम लोग इसका हाइट को मेजर कर रहे हैं और यहां बॉटम तक जो आरह है हाइट वो है आपका 24.5 और दो हमने इसकी विद्थ को मेजर कर लिए लेकिन हम लोग इसके भी विद्थ को भी देख लेते हैं तो यहां दोस्तों आपको दिख रहा र्ट करते हैं और से लिए फटाने की वीक टाई सबस्क्री करते हैं तो दोस्तो यह दोनों इंटिकल है तो आप किसी भी साइट को लेफ्ट मैं या राइट में रख सकते हैं पुछली सबसे पहले हम लोग बॉटम में ही कनेक्शन इसका करते हैं और दोस्तों इसके लिए आपको एक रेंच लगेगा जो की 14 नमबर का आपको लगने वाला है तो अभी इसे हम लोग इस्टॉल करते हैं इस्टॉलेशन के रिए हो सकता है कि आपको किसी और की मदद की जरूरत पढ़ जाए क्योंकि अकेले इसे सायद इस्टॉल करना थोड़ा मुस्किल हो आपके लिए तो अगर आपको किसी और की हेल इस तरह से आप यहां देख सकते हैं दोस्तों आप इसे पहले अपने हाथों से जितना हो सकें टाइट कर लिजिए ठेट का बैठना बहुत ही जरूरी दोस्तों अगर आपका यह ठेट सही नहीं बैठता है तो आपका यह टाइट नहीं होगा यह बोल्ट है पूरी तरह से अंदर नहीं जाएगा तो यह दोस्तों 15 नमबर का मुझे लगा है ना कि 40 नमबर का तो अभी फिलाल में दोस्तों से पूरीता से टाइट नहीं कर रहा हूं अभी जितना जरुवत है उतना ही मैं इसे डाल ले रहा हूं बाद में फाइनली मैं इसको पूरी अच्छी तरह से है त pupil कर दोंगा दोस्तों एक साइट का बहुत ही असानी से लग गया इसी तरह मुझे दूसरे साइट का भी लगाना है कि जोस्तों यह दोनों साइड का मेंने लगा लिया है अभी तक मैंने तक मेने टॉसरी टाइट नहीं किया है क्याकि बीट का मुझे भी डालना है इस portion को डालने के बाद ही मैं सारे बोल्ट को फुली टाइट करूंगा अब मुझे इसे बीच में यहां लगाना है तो जोस्तों एक बदल पूरा राइनमेंट सही से हो जाए उसके बाद ही आप उस कुरू को फुली टाइट करना सुरू कीजिए जैसे कि मैंने आपको बता है यह बहुत ही आसान है इसमें कुछ भी ज्यादा difficulty आपको फेस नहीं होने वाली है तो दोस्तों यह fully fit हो चुका है और fit करने के बाद दोस्तों मैं आपको यह दिखा यह पूरी तरह से stiff हो गया है बिल्कुली solid and rigid हो गया है तो यह है इसका complete structure अब आप चली दोस्तों हम लोग इसका वील को भी लगा कर देखते हैं कि वील लगाने के बाद इसका overall look कैसा आता है तो दोस्तों 11 नंबर यहाँ पर मैं आपको दिखा दे रहा हूं यह 11 नंबर है जो आपको यहाँ पर लगने वाला है आपको इसे hold करना होगा क्योंकि यह freely move कर रहा है आप देख सकते हैं यह freely move कर रहा है इसलिए आपको इसे यहाँ दोस्तों मैंने इसको लगा दिया विसी तरह मैं इसे भी लग कर देता हूं दोस्तों मैंने यह 4 विल्स भी लगा दिये तो विल्स लगाने के बाद यह वह लुक है जो आपका आ रहा है विल इसका सारा रोटेशनल विल्स है जो कि आप अराम से देख सकते हैं और इस अराम से मूब भी कर रहा है तो दोस्तों अब हम दोगे इसे जवीन आपको की नीचे और नी के ऊपर राउंड थाय हाइट पर आ रहा है जो कि decent हाइट इसका इता अचा है कि अगर आपको कोई टेबल या फिर कोई इस तरह का राक है तो उसके नीचे भी आप इसे असानी से डाल सकते है यह आपको एक्स्टा कोई स्पेस भी नहीं लेगा और तो चुकि ये इसके जो color combination भी है बहुत ही cute लग रहा है देखने में सुन्दर लग रहा है नीचे का जो दोस्तों इसका area है मैंने आपको इसका length और height में दिखा दिया तो और fitness के बाद भी जो space आ रहा है किसी भी प्रकार के battery के लिए बिल्कुली perfect रहने वारा है उपर का platform भी आप देख सकते हैं पूरा solid है और चुकि इसका उपर में कोई top नहीं है तो आराम से किसी भी size का आप inverter इसके उपर रख सकते हैं नीचे में चार wheels है जो की rotational है आराम से ये मूफ कर रहा है और चुकि दोस्तों इसमें कोई lock नहीं है वैसे भी आपके inverter टॉली में किसी lock की जरूरत होती नहीं है लेकिन आप इसे ध्यान रखिए बिना लोग के थोड़ा roll over हो सकता है strength की अगर बात करें तो दोस्तों ये बहुत ही मजबूत है इसका quality इतना अच्छा है कि अगर मैं इसके उपर बैठ के भी खुद को दिखाऊं तो आप देख सकते हैं ये fully metal body है और इसके quality बहुत ही अच्छी है दोस्तों 1000 रुपए के अंदर में इस metal body का fully और जो bolt जो इसके साथ provide किया गया उसे लगाने के बाद जो strength इस पर आ रहा है वो बहुत ही premium quality का है आप इसे आख बन करके अपने inverter और बैटरी के लिए खरी सकते हैं इस price में इससे अच्छा product flip card पे मुझे नहीं लगता आपको मिलने वाल कि जिस एम पर ढ करें आपको मिलने चाने हैं लगता नहीं ऊपने प्ज़ जखा आपको मिलने हैं रहा हैं रहा हैं ।